और ग्राफ कैसे भी बना लो, हमेशा ही मिल जाएगा। जैसे मान लिया मैंने ऐसे ग्राफ बनाया, ये मान लिया ए है, ये मान लिया बी है, तो ए और बी पे तो बराबर वैल्यू आ गया, तो इस बार एफ ए भी यही है, एफ बी भी यही है, और इसका मिड पॉइंट भी यही आ जाएगा by chance, F A plus F B by two. तो इस बार हमसे पूछा है कि ये वैल्यू कहाँ मिल रहा है, तो हमें दिख रहा है ए और बी दोनों ही जगह मिल रहा है। तो इस बार हमसे पूछा है कि सी का वैल्यू क्या है, तो इस वाले केस में सी के दो पॉसिबल वैल्यू है। सी मतलब क्या होता है, एक्स कोऑर्डिनेट। तो F A plus F B by two कौन सा वाई का वैल्यू हुआ, ये वाई का वैल्यू। फिर हमने देखा इसके करस्पॉन्डिंग कौन कौन से पॉइंट आए, तो वो ये दो पॉइंट आए, दो पॉइंट आ गए। ठीक है, थ्योरम ने ये नहीं बोला कि एक ही पॉइंट आएगा, उसने बोला कि there exist a number C, उसका मतलब क्या है एक तो आएगा ही आएगा, उससे ज़्यादा कितना भी आ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या बोला कि F A plus F B by two के करस्पॉन्डिंग कौन कौन सा पॉइंट मिला, वो ये पॉइंट मिला और ये पॉइंट मिला। इनके एक्स का वैल्यू कितना हो गया, ए और बी। तो इस वाले केस में सी का वैल्यू कितना होगा, ए और बी। ठीक है, जो कंडीशन है वो वायलेट नहीं होना चाहिए। कंडीशन में क्या बोला गया था कि कॉन्टीन्यूस होना चाहिए, अगर कॉन्टीन्यूस है तो ही बोल सकते हैं, और दूसरा क्लोज्ड इंटरवल होना चाहिए, ओपन इंटरवल है तो कुछ नहीं कह सकते। ये ठीक है। अच्छा, ये जो थ्योरम है, जो भी हमने ये जो दूसरा थ्योरम लिखा है, ये इस थ्योरम का नाम क्या है, this is called intermediate mean value theorem. इस थ्योरम का नाम ये intermediate mean value theorem. Inter मतलब I, mediate M, value V, theorem T. तो आगे जाके I will also refer this theorem as I M V T. I M V T मतलब इंटरमीडिएट मीन वैल्यू थ्योरम। क्या थ्योरम है, ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि अगर एफ एक्स एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन है क्लोज इंटरवल में ए से बी में, तो फिर एक नंबर सी पक्का ऐसा जरूर आएगा, ऐसा एक नंबर सी जरूर आएगा। ये ठीक है, इस इंटरवल में, ये इंटरवल भी क्लोज है, ओपन नहीं है। ठीक है, मतलब क्लोज लगाने का मतलब क्या कि सी का वैल्यू ए भी हो सकता है और बी भी हो सकता है। ऐसा वैल्यू जरूर आएगा जहां पे जो वाई का वैल्यू आएगा। ठीक है, एफ सी मतलब वाई का वैल्यू, वो F A plus F B by two के बराबर होगा। ये तो ठीक है मैथमेटिकल लैंग्वेज में हो गया। अगर मैं इसको सिंपल भाषा में बोलना चाहूँ तो इसने इफेक्टिवली ये बोला कि अगर एक फंक्शन कॉन्टिन्यूस है क्लोज्ड इंटरवल में, ठीक है, तो F A plus F B by two उसी इंटरवल में पक्का कहीं ना कहीं मिलेगा, और जहाँ मिलेगा उसको सी बोल दिया, ये ठीक है। नोट करने लायक पॉइंट क्या है इसी थ्योरम के लिए, I am V T के लिए बात करें। पहला तो हम ये बोल सकते हैं कि function should be continuous in A to B closed, ये ठीक है, in A to B closed, that is मतलब क्या है, क्लोज्ड इंटरवल में, that is in, sorry, that is in closed interval. Function should be continuous in closed interval, ये ठीक है। True, more than one C can be, can be बोला है हमने, ये बोला है, हमने विल बी नहीं बोला है, मतलब आ भी सकता है नहीं भी आ सकता। More than one C can be obtained, ठीक है। नोट थ्री, मतलब नोट थ्री में इस थ्योरम के हेल्प से हम ये तो बोल सकते हैं कि ए और बी के बीच में एक नंबर ऐसा सी जरूर आएगा जहाँ पे फंक्शन का value F A plus F B by two के बराबर, फंक्शन का वैल्यू मतलब F C, F A plus F B by two के बराबर है, बट वो सी कहाँ पे आएगा ये नहीं बता सकते। इस थ्योरम में ये तो बोलेगा कि इन दोनों नंबर, मान लीजिए ए और ये बी है, ये ए है ये बी है, तो उसने ये तो बोला कि इसके बीच में कहीं सी आएगा जहाँ value F A plus F B by two होगा, बट अगर वो पूछे कहाँ आएगा तो ये नहीं बता सकते कि इधर आएगा इधर आएगा इधर आएगा, यहाँ पे कहीं आएगा ये श्योर है, बट कहाँ आएगा वो नहीं बता सकते, केवल इस थ्योरम की हेल्प से नहीं बता सकते। उसके लिए फिर हमें फंक्शन भी पता होना चाहिए, फिर तो निकालना पड़ेगा, मतलब थ्योरम कोई हेल्प नहीं करेगा ये बताने के लिए कि सी का लोकेशन क्या है उस इंटरवल में। मतलब क्या है कि using this theorem location of C in the interval cannot be obtained. केवल इस थ्योरम को लाके हम सी का लोकेशन नहीं बता सकते कि उस इंटरवल में किस जगह पे आएगा, वो डिपेंड करेगा कि फंक्शन क्या है। यहाँ तक ठीक है, ओके।
ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि थ्योरम में जो भी कंडीशन है जब वो सेटिस्फाई होगा तभी उस थ्योरम को यूज़ कर सकते हैं। अगर वो सेटिस्फाई नहीं हो रहा है तो इस थ्योरम को यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। और कुछ चीज़ लगा के अगर आंसर बता रहे हैं तो that's a different thing, but theorem use नहीं कर सकते। तो जैसे मान लिया मैं ये बोलूँ क्वेश्चन वन, ठीक है, मतलब I M V T is applicable और नॉट एप्लीकेबल, ये बताना है in this interval A to B. Question क्या है कि हमें ये बताना है कि I M V T is applicable और नॉट एप्लीकेबल, ये ठीक है, इन दिस इंटरवल। तो ये मिटा दिया हम, तो मान लिया फर्स्ट पार्ट हमें ये ग्राफ दिया गया, ये ए है, ये मान लिया बी है, ये फर्स्ट ग्राफ है, फिर दूसरा ग्राफ। तुम सोचो जब तक फर्स्ट ग्राफ पे कि एप्लीकेबल हो सकता है या नहीं हो सकता। दूसरा ग्राफ मान लिया ए है, ये बी है, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है। तीसरा ग्राफ मान लिया और फोर्थ ग्राफ क्रॉस लगाने का मतलब ये नहीं कि मना कर रहे हैं, ये तो एक्स एक्सिस के लिए लिखा है, ठीक है। हाँ ये क्वेश्चन है, अब बताओ क्या होना चाहिए। कंडीशन क्या क्या था, कॉन्टिन्यूस होना चाहिए, क्लोज इंटरवल होना चाहिए। तो इस वाले केस में कॉन्टिन्यूस है, हाँ है, कहीं कोई ब्रेक नहीं, यहाँ से यहाँ तक चलेंगे सीधे सीधे। क्लोज इंटरवल में कॉन्टिन्यूस है तो है, तो इसमें क्या हो जाएगा, एप्लीकेबल।
Applicable, sorry, applicable in this interval A to B closed. ये दूसरा आया ए टू बी, इस, इसमें एप्लीकेबल है या नहीं है? इसमें नॉट एप्लीकेबल। क्यों? क्योंकि इसमें ए के ऊपर डिसकॉन्टिन्यूस हो गया, ये ठीक है, ए पे वैल्यू नहीं आया, बाकी ए से बी तक कॉन्टिन्यूस है सारे वैल्यूज के लिए, बी पे भी कॉन्टिन्यूस है, बट ए पे डिसकॉन्टिन्यूस हो गया, इसलिए थ्योरम नहीं लगा सकते। हमने ये नहीं बोला कि F A plus F B by two बीच में मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसके तो हम बात ही नहीं कर रहे, मिले चाहे ना मिले, बट थ्योरम नहीं लगा सकते। I am V T मतलब intermediate mean value theorem is not applicable on this case. Second case की बात करें। थर्ड, थर्ड में इस पूरे इंटरवल में बीच में ब्रेक आ गया, सी पे डिसकॉन्टिन्यूस हो गया, तो इसमें भी नॉट एप्लीकेबल। फोर्थ, फोर्थ में सी पे ब्रेक हो रहा है, बट क्वेश्चन में अगर तुम ध्यान से पढ़ोगे तो क्वेश्चन में तो उसने ये बोला है कि वो ए से बी में एप्लीकेबल है या नहीं है, ठीक है। तो ए से बी में अगर हम देखें तो वो तो इतना सा पार्ट है, तो ए से बी में तो कोई ब्रेक नहीं है, ये तो पूरा सही सही जा रहा है, तो बाहर कुछ भी होता है उससे क्या फर्क पड़ता है, इस इंटरवल में तो लगा ही सकते हैं ना, तो इस वाले केस में इट इज एप्लीकेबल। सही है, I hope you understood this. और ले लेते हैं, चलो से एग्जाम क्वेश्चन टू मेरे से पूछा जा रहा है ट्रू फॉल्स, ये ठीक है, ये मान लें बी है, ये एक्स एक्सिस है, ये एफ बी है, ठीक है, ये ग्राफ दे रखा है, ये ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट में उसने क्या बोला, with respect to given graph, मतलब इसी ग्राफ को दे के वो पूछ रहा है, there exist a number c belonging to A to B closed, ठीक है, such that f of c is equals to f of a plus f of b by 2। हमसे ये क्वेश्चन पूछा गया, उसने एक ग्राफ हमें दिखाया, फिर उसने पूछा कि इस ग्राफ को के रिस्पेक्ट में वो देख के बोल रहा है कि there exist a number c belonging to A to B closed, मतलब ए और बी के बीच में एक एक्स ऐसा जरूर मिल जाएगा जहां पे वाई का वैल्यू, एफ सी मतलब वाई का value F A plus F B by two के बराबर है, ठीक है, उसने ये बोला। अब सोचो क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का आंसर, ट्रू होना चाहिए या फॉल्स होना चाहिए?
सोच लो आराम से, पॉज करके सोचो, फिर जब अगर जब तुम्हारा आंसर मिल जाए तो फिर वापस वीडियो देख लेना। बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर गलत देते हैं, दिल से कि this is false but this is not false. उनका लॉजिक क्या होगा, अगर मैं पूछूँगा कि क्यों गलत है, तो बोलेगा ये बी पे डिसकॉन्टिन्यूस है, तो बी पे डिसकॉन्टिन्यूस है तो क्या है, तो फिर वो बोलेगा फिर I am V T लगेगा ही नहीं। जैसे किसी बच्चे ने मेरे को आंसर दिया ना कि फॉल्स है ये स्टेटमेंट, तो मैं उससे पूछूँगा क्यों फॉल्स है, बोलेगा बी पे डिसकॉन्टिन्यूस है इसलिए फॉल्स है। मैं बोलूँगा बी पे डिसकॉन्टिन्यूस है तो इसलिए फॉल्स कैसे हो गया, बोलेगा तो सर इस पर I am V T तो लगा ही नहीं सकते। फिर मैं उससे पूछूँगा इसने कहाँ बोला कि I am V T लगाना है, इस पूरे स्टेटमेंट में I am V T का कहाँ नाम लिया है उसने, ये कहाँ बोला कि I am V T लगा के बताओ कि ये सही है गलत है। उसने तो ये बोला है with respect to the given graph, इस ग्राफ को देख के there exist a number c between a and b such that this, उसने बोला कि मान लिया ये तो एफ बी है, ये एफ ए है, तो इसका मिड कहीं यहाँ पे आ जाएगा, तो ये वाला वैल्यू कहीं मिल रहा है क्या, तो हमें ग्राफ से दिख रहा है कि हाँ मिल रहा है, यहाँ मिल रहा है। तो उसने I am V T का नाम ही नहीं लिया, इसने तो बोला कि एक वैल्यू ऐसा मिल जाएगा, तो सही बोला है गलत बोला, ऑब्जर्व करके हम बता देंगे सही बोला, ट्रू, क्वेश्चन है सही, मतलब स्टेटमेंट is सही, सॉरी क्वेश्चन तो हमेशा ही सही होता है, this statement is correct. क्यों? क्योंकि इसने I am V T बोला ही नहीं, वो तो हमने जबरदस्ती इसमें I am V T लगा रहे हैं। फिर ये गलत कब होगा, अगर मैं पूछूँ कि मुझे तो इस क्वेश्चन का आंसर गलत चाहिए, तो फिर उसके करस्पॉन्डिंग क्वेश्चन क्या होना चाहिए, तो वो हम बता सकते हैं। क्वेश्चन अगर मैं ये बोलूँ ना with respect to given graph, ठीक है, यूजिंग I am V T मतलब intermediate mean value theorem, there exist a number, ये नो नहीं है नंबर लिखा है, N U M B E R लिखा हुआ है, number, there exist a number c belonging to A to B closed, ये ठीक है, such that F C is equals to F of A plus F of B by two. अब कोई मेरे से पूछेगा ये आंसर क्या है, सही है गलत है, तो ऑफ कोर्स ये फॉल्स है। अब ये फॉल्स क्यों हो गया, क्योंकि जैसे अगर मैंने स्टेटमेंट पढ़ना शुरू किया, ये इस ग्राफ के बारे में बात चल रही है, ये ठीक है, इसने बोला with respect to given graph, मतलब उस ग्राफ के रिस्पेक्ट में using I M V T there exist, गड़बड़ हो गया। The moment ही से यूजिंग I am V T, ये स्टेटमेंट ही गलत है, I am V T तो यूज ही नहीं कर सकते। अगर इसने बोला कि I am V T को यूज करके हमने बताया कि, तो गलत है, क्योंकि I am V T use ही नहीं कर सकते। क्यों नहीं यूज कर सकते? क्योंकि ए टू बी क्लोज्ड में फंक्शन कॉन्टिन्यूस नहीं।
फ़ंक्शन कॉन्टिन्यूस नहीं है, इसलिए ये फॉल्स हो गया। पहले वाला स्टेटमेंट क्यों सही है? क्योंकि पहले वाले स्टेटमेंट में उसने I am V T जैसी चीज़ का नाम ही नहीं लिया। उसने तो ये बोला कि इसमें दिख रहा है हमें कि एक सी ऐसा है जहाँ पे F C F A plus F B by two के बराबर है। तो उसने बोला, सही बात है ये। हमने बोला हाँ बिल्कुल सही, दिख रहा है वो तो हमें भी दिख रहा है। ठीक है।